शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें कि अब एक काबर तूने मेरे डिपा में आने की हिम्मत कैसे की अरे जहाज कभी तूफान से पूछता है क्या कि उसने समुंदर में आने की हिम्मत कैसे की क्योंकि जब तूफान आता है तो तबाही करके ही जाता है मगर तेरी तबाही का दूसरा नाम है विश्णाचनाच तूने मेरे अफीम से भरे चार ट्रक पुलिस में पकड़वा दिये और मैंने आज तेरे डिपो में घुसके तेरे तस ट्रक चला दिये आज के इस इवनिंग न्यूस पेपर में तेरी बरबादी की ख़वर छपी है अब बोल दूपान कौन तू या मैं कल सबेरे टाइमस ऑफ इंडिया भी देख लेना वो होगा जो इंडिया में कभी नहीं हुआ था दावर रिवार स्केर में गाड़ी डाल और निकल जाया थे अगर मैंने मेरे आदमियों का आवाज दे दी तो तेरी आवाज सुनने वाला कोई नहीं होगा चल जा वो तेरे नहीं रे मेरे आदमी है मेरे जाए का अट अगर मैं बताता हूं तेरे दिमाग की तरह तरह ट्रक भी बहुत गंदे हो गये हैं इसलिए वो धो रहे हैं लेकिन पानी से नहीं पैटराओल से तरह थो जहीं हो रहे हैं लेकिन तरह बाला के विर में की बहुत है अूद्वोस फड़ которого रहे दोता दिए हईंदी ॉड़बाओल से त मैंज वाला किजिए वाला को सम्सुनास्त कर्देबा है। झाल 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 काम्याब होना मुश्किल ही नहीं नामुम्किन है तो खरिद लो उस इंस्पेक्टर महेंदरनात को वो बिक्था इच नहीं है सर वो अपने फर्ज और अपनी वर्दी के लिए जान कुर्बान करने के लिए वो तयार है आईसा ओफसर है बहुत खुब बहुत खुब उस इंस्पेक्टर की तारिफ सुनकर हम बहुत खुश हुआ है पुलिस में अगर ऐसे लोग ना हो तो तकराने का मजाई नहीं आता वो तो ठीक है सर लेकिन इस वसक्ट जैक का क्या करने का अभी बहुत से काल्ड हमारी जेब में हैं तुम्हारा ये इंस्पेक्टर महंद्र ना जैक को तो छोड़ी देगा बलकि यो कहो कि जैसा हम चाहेंगे वैसा ही करेगा वो कैसे हर इंसान की कोई न कोई कमजोरी होती है बस उस कमजोरी को पकड़ लो वो तूटेगा ये नहीं बलकि बिखर जाएगा करेगा झाल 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 के लाल मेरा नाम शम्भू है जबरा नहीं अब हम आगें इन सब सालों के खड़िया हम मिलके खड़ी करते हैं झाल एसरा हैं विद्व यह चाल करते हैं आगे लागे वागे आप लोखे को दीवारों विबंद कर ले आप गए लागे लागे कर आप देश़ुरां मुद् लाखों गोलियों की बॉच्छार से गुज़र जाए मर नहीं सकता कौन थे ये लोग पिताजी आप से दुश्मनी रखने वाले मुझरमों आज मुझ पर जान लेवा हमला किया है मेरी जान लेने की कोशिश किया है क्या है तुश पर हमला किया हरी भागवान पुलिस ऑफिसर का बेटा है मुझरम तो तक राएंगे ही पिता जी आप बढ़ती वालों का सलूक ही ऐसा होता है जो मुझरमों के दिल में नफरत और बदली की आग बढ़ देता है नहीं बेटे ये मुझरम कुनाह और पाप की छाओं में पलकर सिर्फ चुर्ब करना पसंद करते हैं और आ मैं तो अपनी आप पीती सुना रहा हूँ आज अगर एक भोला भाला शरीफ ट्रक ट्राइवर मुझे नहीं बचाता तो इस वक्त यहां मेरा शरीर नहीं मेरी लाश होती ही खामोश जो बेहुत अपक्वास की तो है कानून है सजा बनी है मुच्रम के लिए जो चुर्म करेगा उसे सजा मिले की आज की राज जैक की जबान हमेशा के लिए बंध हो जानी चाहिए बढ़ना है इस पेक्टर महिंदरनाथ जाबर जैक की जबान खुल चुकी है और साथ ही तेरे लिए जेल के तरवाते भी महिंदरनाथ इंस्पेक्टर महिंदरनाथ गुड मॉनिंग गुड मॉनिंग अच्छा हुआ आप खुदी चले आए हम दोनों आप ही का जिक्र कर रहे थे कमीनो मेरे बेटे पे जान लेवा हमला करने वालो आज तुम लोग मुझ से नहीं बचोगे क्यों इंस्पेक्टर अखा पुलीस फॉस लेकर आया क्या अकेला आया हूं और तुम लोगों को साथ लेकर जाओंगा हा ले जाओ चलो सब्सक्र कर दोना मुखबत और जंग में सब जाएज है इंस्पेक्टर मेहं रनात एक, एक महिंदरनाद के मरने से कानून नहीं मरा इज़े बेटा, महिंदरनाद सिर्फ तुम्हारा पिता ही नहीं मेरा भी बहुत अच्छा दोस्त था एक ऐसा पुलिस ओफिसर, जिसकी कमिशायद कभी पूरी नहीं हो सेते है इसलिए हमारे डिपार्टमेंट में ये फैसला किया है कि इस्पेक्टर महिंदरनाद की जगें तुम्हें बहाल किया जाए प्लीज अंकल, मुझे माफ करतीजे, आपका कानून जूर्म की जगा मुझरम को खत्म करने की कोशिश करता हूँ नतीजा ये होता है कि जुर्म वही का वही रह जाता है, आप लोग ये क्यों नहीं सोचते कि जुर्म कोई जड़ से मिटाया जाए विजे बेटे, मैं तुम्हारे सोचने के तरीके की कदर करता हूँ और इसके लिए मेरा मशुरा ये है कि तुम जेल डेपार्टमेंट जोन कोड़ें वहाँ पर तुम्हें संगीन से संगीन मुझरम मिलेंगे और उन्हें सुधारने का मौका भी मिलेगा अगर ऐसी बात है सर, तो मैं आपसे बादा करता हूँ कि मेरी ये पूरी कोशिश रहेगी कि जेल से निकला हुआ हर मुझरम पाप और गुना के रास्ते से हमेशा के लिए तुबा कर ले और इस तरह मैं अपने देश से जुर्म का नाम और निशान मिठा सकूँ हाई तो सलाम इंस्पेक्टर साब आव हमारी भी मांदारी की जाच कर लो आप अरे शम्गु भाईया सलाम के साथ सुबह सुबह जूता क्यों मारते भाई तुम्हारी मांदारी और सच्चाई के तो जमाना कसमे खाता है अरे ये तो जमाने का बड़पन है साहब शम्गु भाईया एक वादा करो हमसे क्या साब तुम जब कभी भी मुझे ड्यूटी पर देखोगे बेधरक ट्रक रोके बिगार बुज़र जाओगे चलो साब ये भी वादा रहा है रामगीन गेट करो जी साब कि अधिन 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 क्या आधिन अधिन अधिन आधिन अधिन नहीं तो मेरे दस पैंट हो जाएंगे मा रोकेट की तरह सड़क पर चलने वाले को देखो मैंने किसी ब्रेक लगा दी हिल्नामात अरी गुड़ी तेरा बच्पन चला गया पर बच्पन नहीं गया हमा बिलकुल ठीक का देखो न इस शरारती गुड़िया को एक पिसकले इतना सारा समान ले क्या रहा है और उपर से यह जो है मुझे भीया पहले क्यों नहीं कहा चुलो माफ कर दिया माफ कर दिया को यहीं रोके रखेगी यह अंदर आने को भी कहेगी हमां बहुत भूग लगी है जली से खाना एक बात तो है बाहर कितना भी खाना खाओ पेठी नहीं भरता है मां तुम्हारे हाथ में जरू कोई जादू नहीं मामा बिलकुल ठीक कहता है तु अरे इस खाने जानकर खुशी होगी कि रामपर्शाद जी ने ये रिष्टा मंजूर कर दिया है उन्हें हमारी गुड़ी बहुत पसंद है अभी से शादी की तैयारियां शुरू करते है मामा देखो गुड़िया शर्मा के भाग गए मुझको इसी दिन का इंतिजार का मामा शंबू अप तो अगली आज तो खुश होने का दिने बर्सों से जो सपना मैं देख रहा था उसका पूरा होने का वक्त आलिया है अगर ये शंबू नहीं हो तो शायद विशराज की ट्रांसपोर्ट कंपनी बंद हो जाए अरे नहीं मा के लाल किसी के होने नहीं होने से किसी अगाम थोड़ी उप जाता है वह तो ठीक है लेकिन तुमारा भी कमा अले भई एक फिरो छोड़के आते हो और दूसरा लगाने के लिए तैयार तुम तो जानते हो मा के लाल शंबू की जिन्दगी का सपना बस उसकी बेहन की शादी है काम नहीं करूंगा तो यह सब कैसे होगा अब बाते छोड़ो मा के लाल जल्दी से ट्रक लोड करवा दो मुझे आज अपनी बेहन की शादी के लिए दामान खरीदना है अच्छा भाई जैसा तुम चाहो पीछे के कोड़ान कमाल शंबू की गाड़ी में लाद दो तुम तो जानते हो माल बहुत कीमती है मुझे सिर्फ शंबू पर फरोसा है अच्छा है मगर इतना च्छोटा सा टीका मैं अपनी बेहन के माते पर नहीं सजाओ कोई अच्छा सा बढ़िया दिखाओ नहीं अच्छा बार यह हुए ने बात यह की कमड़े बेहन के माते खूब सज़ेदा हुआ हुआ है अच्छा कर दो कर दो तेरी बहना चल के आए लेमारे ओ भाया चुब चुब रोए माया चुब चुब रोए आप बहें दे लडिया के साले दोली उतेगी आतेरी पहलो चलके आए ले तुमारे पहले दिल का फून मिलाकर घर में बेटी पालो पहले दिल का फून मिलाकर घर में बेटी पालो फिर ये दिल का तुक्ड़ा फून मिलाकर घर की जोली डालो रबा तेरी दुखाई के तेरी बनाई शबकी पलकों से तूटे आज दितागे दोली उठेगी आज तेरी बनाई शलके आए ले हमारे ओ भाईया चुख चुख रोए मया चुख चुख रोए आसो बहते हैं जेते नदिया के दाले तोली उठेगी आज तेरी बनाई भाईया जुख चुख रोए मया कई भाईया तो जोड़क बादे अन्नमे दर्वादे परशेह नाई जोड़क बादे अन्नमे दर्वादे परशेह नाई बाबुल का घर जोड़के जाना होगा घर वो आई हो तेरा लाँ भाई सदात दे देताए दुआते और भी हो तेरे मनद जोड़े तो नी उतेगी आ तेरी पहना तेरे मार्ण जोड़के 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 तेरी तेरी पहना जाते जाते बहन तो बोले भई या गले लगाके सास दसुर की देवा करना साजन के घर जाके सबको अपना बना सबसे प्यार बना एहरे रहन के है कोई आदि उतादे जोनी उठेगी आदे परना चलके गे आए मेरे लमाए ओ भईया चुप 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 बमेया चुप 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 रोए रासू बहन देगे नतिया के जोने तो लिमित उठेगी आदे बहना कर दो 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 क्या इस्पेक्टर साब आप नहीं तो कहा था कि जब आप ड्यूटी पे हों तो बेधरक ट्रक लेके गुज़र जाना और आज आपने खुद ही लकड़ा गिरा के अपना वादा तोड़ दिया सब खरियत तो है ना ताज्यूब ये ट्रक तुम चला रहे हो क्या मतलब हमें ख़बर मिलिये इस ट्रक में स्मगलिंग का माल है मगर नहीं शंबू तुम जाओ शायद किसी ने मजाग किया है ले लो भाई चलो तब तक एके कप्चाय हो जाए चलो साब चलो इस टक कितना शी लोग आखिए प्रक टबड़ साब। शाब इस पे गैग कानुरी माल है शाब, इस पे गैग कानुरी माल है अंडर अरेस्ट पेट्रोल तो छुड़क दिया हमने सिर्फ माचिस की कांड़ी फेगने की देर है क्या मतलब कि अरे आग से खेलने वाले लोग है हम आगी की तो बात करेंगे कि शम्भू को अंदर करवाया हमने छुड़वाएंगे भी हम ही और जब वह बाहर आएगा उसके मस्तक में एक ही नाम होगा विश्राजनात कि शम्भू कि तुम्हें जमानत हो गई है कि मामा कि कानून की नजरों में गुनहगार कहला जाने वाल इनसान पर हावालात से छुड़ाने का अहसान किस ने किया कि विटे था कोई अंजान परिश्टा जो जमानत देकर चला गया है कि शम्भू कहा जा रहा है तू जिनका नमक खाकर नमक हलाली का हक अदा करता रहा उनसे नमक हरामी की वजह पूछने जा रहा है जम्भू पकड़ा गया विश्राश तो नहीं अब हमारे घर कानूनी धंदे में चम्भू जैसों की बलेता चाहती रहती है कानून की नजरों में अपनी इमांदारी के साथ आज से शम्भू हमारी वफादारी भी को चुका कि यह कि शम्भू की नजरों में तूने शम्भू को इतना नीचे गिरा दिया है कि जहां से नीच लोग भी बहुत ऊंचे नजर आते हैं कि शम्भू अब मा के लाद तुझे जनम देने के बाद तो तरी मा भी पच्टाई होगी सवाल रहा मेरे होश का वो तो मेरी मांदारी के साथ कपका मर चुका है मैंने ऐसा क्या किया है पसीना बहा कर मेहनत से कमाई जाने वाली रोटी के ऊपर गुना का छड़का किया तूने इंसानों के दर जीने वाले शम्भू से उसकी इंसानियत चीनिये तूने याद रखना वश्राज हजार डूरा बुरा या करा सता हिकली याद रखना वश्राज अन्हें इतना चुक्ण लेकर होगे वालुका पर्यान आठ्याले रोबी Siya विड़न हुआ झापी उाचाटाए जया ऑाँ deux हुआ! हुआ एंब! घंभू!!! अब ये शम्भू तेरी काली दुनिया में आग लगा कर रख देगा जिसमें तुने अपने सारे काले करम छुपा रख रहे हैं क्या बाद है कासिम भाई और अर्क उर्का बार देतेंगी है और करा पिए पलाद कर औरियों! और कर बाद कि पलाद को फा कि पल्री आख along बाईया, बाईया, माहमें चोड़के चलेगी, बाईया, माहमें चोड़के चलेगी बेचारी मारी गई, ये काम किसी और का नहीं है, ये काम विश्राजनात का ही है ऎ लाईया टूपी moुड़के चले गुनात की, जाईया, माहमें चलेगी feels बातो सवी जाईया, माहमें चलेगी चलेगी लाईया, माहमें जाईया, माहमें गए्ल Dao Mokai में चलेगी है मेरी माँ की मौत का तमाशा तुने में बस्ती में किया था अब तेरी मौत का तमाशा मैं तेरी इस महफिल में करूंगा मेरी माने भी टूटी हर सांस पे मेरा नाम इसे तरफ पुकारा होगा कमीने यह क्या अब तो गुंडा घर्दी करने लगें यह गुंडा गर्दी नहीं इस पक्रसाब यहाद मेरी मांदारी और सच्चाई का यह नहीं बलकि मेरी मां का भी गातिल मेरी मांदारी कांदों पर मेरी मां की अर्थी का बोज लग दिया शंबू इनके कातिल होने का तुम्हारे पास सबूत क्या है सबूत मेरी मां की लाश पर बिखरें अंगनत खुन के गत्रें कि मुष्ण गार अपक्र कांद जो हुं कुछ मेरी मां का काफिए पूछी फोल्त का पासपन अब करेंखरा इस अब्लगों तुमा बोलता है क्यों नहीं क्यों नहीं वह बोलते हैं कि यह विश्राज जिसने मेरी मां का खूं किया तुम लोग बोलते हैं क्यों नहीं जुब क्यों हो दिए इनस्पेक्टर शम्भू यह सब तो खामोश है रहा नहीं रहूंगा शम्भू कानून का कानून वालों के हाथ से छूटती है तब मुल्सम इसी तरह कानून अपने हाथ में लेने मैं मजबूर हो जाता है और आज शम्भू अपनी मा के कातल को सजा मौत देता है अपनी जगह से हिलने कोशित मत कर इंस्पेक्टर एक खून की सजा फासी है और सौ खून की सजा भी फासी है मामा दर्वाज़ा खोलो मामा मामा बेटा शम्भू इतनी लाग गए क्या बात है बेटा क्या हुआ शम्भू के नसीब बदकस्मति की बिजलियां गिर पड़ी मामा माँ माहमेशा हमेशा के लिए हमें छोड़कर चली गई मामा क्या क्या हुआ मेरे बेहन को इस दुनिया ना मुझसे सिर्फ मेरी माँ चीनी है बलकि मुझे कातिल भी बना दिया है समाज और कानून ने मेरे शराफत और हमानदारी को उपर ऐसा तमाचा मारा है मामा कि शम्भू को पूरी दुनिया से नफरत हो गई है कि इससे पहले कि पुलिस तुम्हें ढूंगती हुई यहां आ जाए भाग जा मेरा बच्चे पुलीस और कानून से तो मुझे बहुत सारे सवाल करने मामा एक जा रहा हूं है कि आज से गुड़ी के तुम्ही सब कुछ हो मामा इसका ख्याल रखना है हुआ है है कि कि हुआ है कि हुआ है कि हुआ है कौन तुम दुश्मनों से बचाने वाला कोई दोस्ती हो सकता है मगर इस दोस्ती की वज़ा है बिना लालच के तो मच्छेरा भी समंदर में जाल नहीं फेकता और हम उस समंदर के मगर मच्छ है एक तरफ फासी का फंदा है और दूसरी तरफ सोने का अंडा अंडा खाना है या फंदा लगाना है शरीफो की दुनिया में अब तुम्हारे ले कोई छत नहीं है मगर हमारी दुनिया में चट भी है, दर्वाजा भी है, खिड़की भी है, पलंग, विस्तर, कंबल सब मिलेगा इनकार करोगे तो इधर कार का दर्वाजा खुलेगा और उधर जेल का अब खाकी वर्ती के मुड़ते, अभी तक जी रहा है, क्या बोला बे, क्या बोला काला तुम, आपके इसी जेल का होने वाला, नया डेप्टी जेलर, विजे, यस सार, गार्ड्स, ले जा इसे विजे, तुम इन काली धारियों की सफेद पोशक वाली गाउम को नहीं जानता है, तेरा इनके साथ जरा पुराना रिश्टा है और जिस तरह एक आदमी अपने घर के कोने कोने को, हर एक सामान को अच्छी तरह से जानता है, मैं इन कैदियों को, इनके दिल, दिमाग को, इनके सोचने के अंदास को अच्छी तरह से समझता हूँ इनकी रसी अगर ढीली छोड़ दी जाए, तो इसी रसी को हमारे गले में फासी का फंदा बना कर पहना दे, और साले खिंचने से पहले ये भी न पूछें, कि तुम्हारी आखरी खौाइश क्या है, पास्टर्ड्स सर, आप उन्हें मुझरम नहीं, इनसान की रूप में देखकर उनके बारे में सूचे, हम, कल से तुम इन खैदियों की दुनिया में फर्स का चोला पहन कर आ रहे हैं, तुम भी यहां पर हो, मैं भी यहां पर हूँ, देखता हूँ तुम कितने खैदियों को सुधारते हो, लेकिन विजयब, मेरी तर्व से एक बात याद रख, कि बबुल के दरख पर कभी गुलाब के फूल नहीं की यह तो माली की हिमत की बात है सर, कि कौन से बबुल के डाल पर किस कांटे को मिटा कर कौन सा फूल खिला है, जमाना बदल गया है सर, तुम्हारी बातों से गुला अधिया पाटिपार, खबरदार, खबरदार, तरे ये जो तीन, चार, पाच, छे साथ, लों, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, अरे, तेरा करूं क्या मेरे यार, चल, भाई क्यों बचानता है, क्या हट, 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 जान दे, हट, लाल कमीश, किदर जाने का है, जट, चोर बजार का काटू, चोर बजार के दिखरे लाए, ले, समाल, अपुन चिंदी बजार का है, बस का अंदर धटिक नहीं मंगता है, ए, बोलो, सेट, किदर जाने का है, किदर का का काटू, तेरे पीछे मेरी नक्रे वाली बीवी बेटिया है, उसे पूछ, अरे, बापने क्या अगया, अरे, हैदरबाल वालो, नवाग साब का टिकेट लेने के लिए, बेगम साहिबा से पुछना पढ़ींगा, किदर का का काटू, बेगम साहिबा, आधा वरस करता हूँ, किदर का टिकेट काटू, बोला, एक टिकेट डाक पड़ा, सवारी धबालो, टिकेट सिंगल, यह कैसा दंगल, क्या मतलब है, आपका, मतलब ऐसा है, कि आपके शोहर साब खड़े आए ना, उनका टिकेट आप लेंगी ना, बेगम साहिबा, शोहर, मेरी तो अभी तक मंगनी भी नी हुई, आप शादी तक पहुच गए, अरे, बेगम साहिबा, कसम आपकी खुबशूर शादी, शादी, अरे, तुम्हें दो साडी खरीदने से मना क्या, और तु मितना मुरा मन गई, साडी, कौन सी साडी रे, तुला, इसके नकरे सुने कंड़न साब, एक तो साला पगार अपनी जेब में डालती है, उसके उपर ना ही बस का टिकिन निकालती है, और ना ही हमें अरे, बस की घंकिया नहीं बजींगी, तु क्या मन गई, तु क्या मन गई, पुलीस वाले के जेब में हाट डालती है, शीरी तरह बटवा निकालती है, दो एक फटका, अबे, अबे, रो, इतना मरूँगा तुझे, ये पटिनी थी, ये बटाते वड़े की चटनी थी, खड़े, बटाते का वेकी! क्ली उन्алог को क्लार ए्लाप ए तर किर्व ऑस ड़दा, पिर उन्ट वना को जो.. • è जSON, कि फित्फ, पित्फ, ऐन्icky, पित्फ, खित्फ, छित्फ, फित्छ, ते। उरा क lackल जสれचे, जर्टो canalu about a Crim C chance,λλा– there through the cracks – della мама Guten looks हो गदनो आफ दो, आफ दो, आफ खुआ। स्पाई मित्टर ना है रिमें तो सीधी शाधी है स्पाई मत्तर ना है यह भोला आला लंगता है प्रस पर ही काला है मेरी पाती में तरी कुई हो स्पाई मेरे पिछ़े पuffyया स्पाई मेरे पिछे प zeggen कुर्ण कर दिए्जर कुर्ण नर्ड एक बार्ड है कुर्ण एक रिक बार्ड है दूल मेरे अखियों में डाल के तु भागी है माल मेरी जेब से निकाल के तु भागी है मुझको जोर समझता है ये पुद दमाबाद है मेरे पिछी माया है इसमें तुछ में अकड़ है जिकनी में सारी आज निकालंगा तेरे हाथ में सरकारी अंगल अभी मटालंगा मेरे बाभाव जिकनी बाभाव जिपला नाही मुझको जिकनी मेरे पिछी में तु भागाव कुई पिजाए था झाए दची पा जची हरे उची हरे मुटने से गचा जो जाए ∂ हम दो कि आख ख्राग प्रॉब एक्राध प्रॉब प्रॉब। कि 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 पकड़ेगा मुझे तो थाने में ले जाएगा हाने में तनाशी के है हाने पितवाएगा कि खाने से जुक है एक ऐसे काम छोड़ा थे कि मेरे पहां इसाने दानिया तो मेरे जान छोड़ा थे मुझे जान छोड़ानी तो मेरा माल मुझे लता मेरा माल Jßei न लता ओं तैने बादा बाते तुझे बंगले निगाऊंगे लहार शिपाही तेरे पीछ में गया तुझे लुगा समझ के जोर शिपाही मेरे पीछ में गया बाते जोर शिपाही मेरे पीछ में गया कि बेटे क्या बात है अगर आज पिताजी होते ना तो कितने फकर से अपने बेटे को चाती से लगा लेते मगर उनकी आत्मा को बहुत शांती मिले ही क्योंके उनका बेटा भी पुलीस वाला बन गया है बस मा अब तो मेरे जिन्दीगी के गाड़े के सिर्फ दो ही पई है एक मेरी नौकरे और एक तेरी सेवा सेवा बेटा नहीं घर में आने वाली बहु करती है अरे मा ये क्या जरू प्रेंगर को तो आदमी फेक भी सकता है साथ फेरों के बाद अपनी बीवी को कहा फेकेगा क्या कहा कमिशनर साब ने आपको बुलाया है हाँ मैं आता हूँ देखा मा बहु का नाम लेते ही पुलिस टेशन से बुलावा आ गया अगर बहु घर में आ गई तो ना जाने कहा क अगर से बुलावा आएगा मुझे तुम से यह उम्मीद नहीं थी मगर सर हुआ क्या कल तक मुझे तुम पर फक्र था लेकिन आज मेरा खसूर क्या है एक खोली-भाली लड़की की जिन्दगी से क्यला है तुमने लड़की हाँ लड़की अबल्दार अरे जल्दी कॉल ना तुम अयो जी अम तुमारा प्यार का तम तम यह तुमारा बड़ा बेटा चिननपप मोर्गम यह चोटा चैता चिननपप गोर्गम और अम तुमारा धरम पत्नी मल्या की वड़कम तुम तुम मैं सच कहता हूं मेरे इस लड़की से कोई तालुक आत नहीं यह क्या तो कर्खकुर तो अयो रामरे अब तुमारा यह दो चाप एलगें लटका कर कितर जाएंगा रे तुमसे घलती हुए तो तो उसका प्राश्चित करना चाहिए व मुझ से कोई गलती नहीं हूए ताल यह तो मर्या फैलती है हमारा बात्यू वाले का क्या थ्पास आये पंडित जी आना जी अरे बोलना जी देखनी वाले मंदिर में अमारे गले में कौन मंगल सुत्र डाला जी कमिश्णर सहाब यहीं वो पाभी प्राणी है सर यह जूड मोल रहा है सर वुझे तुमें से लिख घर जाओ और मां को सारा किस्सा सुना कर और उसके बाइस आप यह गर में हम चिननप्रा मौर्गम भी मढेगा और चोटा चेतन को माणा अंको नहीं रहना है आनुको अ आप में पालेगा अपना साथ मेरा इंडिया वह फी कमाफे पांचो रुप्या महीं है कहां पहुंच आना पड़ेगा सर अपनी ये इस पत्नी के खाले आ अच्छा ये ले तेरे पांच रुपए ये तेरे पांच रुपए आज की आक्टिंग बहुत फर्स क्लास थी हां मज़ा गया फर्स क्लास काम गया मुर्गी खिला ना आज अमा ए कौने रे तु अम अम त्रिचन न पल्ली का चिन पपा मोर्गपं और जाट जैते चिन पपा गुर्दपं का बाप चिन पापा सुब्रमन्या अब टकले कौने तु अई आया अमारा शादी हुआ जिए अम अमारा अवरत हो पोलिस तेशर में मिला जिए अम अमारा तो आउरद पो पहिटाने मैं हैं हमारा दो चौटा चौटा बच्चा मुर्गे पम को दिखा के रखांगो अंब अ हादि दिला तो हमको मारा गरात याद आया तो हम आया तो तुम तुम हो कितना बार पत्ती करके बुलाया हम कोच बोला क्या है अरे इतना लेपड़ा किया हम कुछ बोला क्या हरे माइना का 500 रुप्या पक्का क्या हम कुछ बोला क्या है तो आब आपको चुन्णपा मॉर्घपम और चौटा चेतन चुनपा गौरतपम के बाद स्वीत बेबी अब भच्छंग की पम कर नंबर लगाते है तो आऊ ना चुन्जां तो चिलाउंगी अयो चिलाउं जी एं कौई नहीं आएगा क्योंकि आज मुआले वाला को समझा के रखा है कि आज हमारा अनीमून स्वाग रात है बहुत चिलम चिली होगा आने का नहीं देखो प्लीज मैं वैसी लड़की नहीं हूँ आयो अम भी आइसा लड़का नहीं है उसे उसे गलती हो गई अब गलते हम करेगा तुम क्या करोग मैंने तो तुम्हें आज छोड़ दिया लेकिन कल से तुम भी धंदा छोड़ दोगी समझे क्या करूं साब रोटी कमाने के लिए यह सब करना ही पड़ता है वच्पन से बेसारा और अनाथ होना साब आप जैसे इंसान का अगर हाथ मिल जाता तो यहाथ चोरी के लिए कभी तो नहीं मौजूदा हालात ने हमें बहुत परेशान कर दिया है इस बार माल सही वक्त पे नहीं पहुंचाना तो हम दो कोड़ी के हो जाएंगे शम्भू के होते हुए उसके दोस्तों की इज़त के तरफ को याँख उठा के भी नहीं देख सकता माकेला बोलो बात क्या है हमें तुमारी दोस्ती पर नाज है शम्भू लेकिन हम परेशान इसलिए है कि हमारा पाच करोड का माल वाशी के गोदाम में पड़ा हुआ है और की डिलिवरी कली होगी माकेला तुमने शम्भू को मुसीबत के वक्त सहारा देकर अपनी दोस्ती का सबूत दिया है शम्भू और माल अपनी जान पे खेलके भी कल महासर निकालकर अपनी दोस्ती का हक अदा करेगा करेवा व्हान हा आपनी दोस्ती करा आपनी दोस्ता माल अपनी करने दोस्ती का माल Mmm करेष्मन हा एंदे पाना हातने माम ऐस दोस्त्य का मने य데 BJ जुरा ल१ू प्रुटे प्रुटे टुटे लगाज। तुमने अपने अकल से कानून के मुँव पर इतनी जोर से तमाचा मारा है कि कानून वो तमाचे का निशान कभी नहीं भूलेगा वाव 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 हमें तो ऐसा लगा कि हमारी एंपायर को समालने के लिए हमें दो मजबूत हाथ मिल गए कि मैंने तुम पर कोई आइसान नहीं किया मा कहला यह तो शम्भू के कानून से इंतकाम की शुरुआत थी क्योंकि इसी कानून ने इमानदार शम्भू से उसके श्राफर के दौल चीनली अरे दौलत के तो हम धेर लगा देंगे शम्भू आओ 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 इदर यह हमारी दोस् चोटा सब तोफाए शम्भू आओ आओ शादी तो हो जाएगी बिटे लेकिन कन्यादान कौन करेगा बाप के बाद बेटी के लिए उसका बड़ा भाई ही पिता समान होता है मामा मगर जिस रास्ते पर तुम दौन रहे हो वह अपनी बहन का कन्यादान करने से पहले यह भा मामा पुलीस को मुझरिम के तलाश है आई की नहीं और फिर शम्भू ने इतने सारे रूप बदले कि कभी-कभी खुद को भी पहचानने में दोखा का जाता है कर दोब कर दोब का जाता है आज चतनकी आओ आज कर दे तर्द बिल कमेरे आज कर दे आज चतनकी आओ आज कर दे किसी लवातों बता दे खिर जब मेरे दर्च तरह दे आज तत्म किया ओ आज कर दे किसी लवातों बता दे करें दिल का मेरे आज करें आज तक न किया आज करें दे करें आज करें आğ तक वो उाम्र खन将ना हां मार्न आज करें घro obvious किया थी दे आम आज करें आरा जिन्ग श्यक्रेंा किया भाउए खिरां किया आज किया एमार्णार्ए जीना मुश्किल, मरना मुश्किल, ककट के हुपी, जल जल लिके, ये राती करवट बतल अपके, आप तेरी मरी क्या है, हद हो चुकी, तेरी बेरुखी, एक दिन नहीं जान ले, एदर्दे दिल कम मेरी आज केदे आज तत न किया, आज केदे दर्दे है जो मुझ को दिया, इसी दवातो बता दे कर दो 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 हलकी हलकी कि यहां मर जाओ ना यह प्यास लग तो बज्छा दे मौसं गुसी तन्हा हूं तू अब डेडिका गिली उमिला जीते जनत दिखा दे हबुँआ तूर्यों की चुबन अब सह नहीं सकती और शंबु हर दर्द को सह के जीता है तो फिर कहो ना ऐसा कौन सा दर्द है तुम्हें जिसका मेरे पास कोई इलाज नहीं अपने आप से किया हुए एक वादा है जब तक अपनी बेहन की मांग नहीं सजा देता अब तक तुम्हारे कोई मांग पूरी नहीं कर सकता और नहीं अपनी अपनी जवाने के कुछ शोले हम पर भी बरसाता है अरे आज मैं इस मलाई पे जबान फेर के छोड़ूँ है तेरी हवस का निशाना इसके इज़त थी मेरी अगली गोली का निशाना तेरी खोपड़ी है हुआ है हमारी दुनिया में इतनी चोटी मोठी गल्ती की इतनी बड़ी सजा नहीं देते जीने दो उसे जीने दो आजा आजा मेरे प्यारे मगर मच पानी के राजा बाहर आजा हलो पुली स्टेशन वेस्किव सोड़ा किवेगे कि आजा है कि अ किवेगे के दो आजाए कि दुनिया कि अ अ सुनिया कि अ वेस्किव कित फवे जब आज की ये मीटिंग खतरना गुनेगार शंबू के लिए बुलाइए इसे आज तक ना तो कोई जेल लोग सकी है और नहीं कोई जेलर शंबू कानून इतनी बार तोड़ चुका है कि जंदा का पुलीस वालों से भरोसा उठता जा रहा है कि किसी भी जेल में ये शक्स साथ दिन से ज्यादा नहीं टिकता तो क्या आप लोगों में कोई ऐसा जेलर नहीं जो से रोक सके सार मेरी एक दर्कवास्त है कि इस बार इस दैशत पसंद मुझरिम को मेरी जेल में पेचा जाए तुम शहर्द शंबू को नहीं जानते लेकिन कानून की ताकत और अपने आपको जानता हूं और वादा करता कि जेल तोड़ना तो दूर की बात है शंबू इस पाप की दुनिया कोई छोड़ देगा जिसके लिए वो बार बार कानूं से तक्राता रहा है I promise अरे शंबू आगया शंबू आगया मतलब इस जेल में आंधी से टक्राने तुफान आ गया कौन आंधी कौन तुफान चंबू जिर्म की आंधी और जेलर विजे कानून का तुफान कि चार टुफान बार करता च चारो घ्लों कि आंधी कि आंधी कि यो कि आंधी खूल दो उसकी बेडियों जानते हो तुम क्या कह रहे हो विजय यह वो मुझरिम है जो बेडियां तो क्या जील की दिवारें भी तोड़ देता है यह सर मैं जानता हूं लेकिन आप एक बात भूल रहे हो सर के इस मुझरिम को यहां मेरे जिम्मेदारी पर फेजा के हैं और आ देखना मेरा काम है अबे ओ माकेलाल तेरी उमर ही नहीं बलकि तेरा तजरुबा भी कच्छा है शम्बू मेरी आखों में अपनी आखें डाल के गौर से देख तुझे अपना तजरुबा ही नहीं अपनी आदाश भी कच्छी नज़राइगी खुल दो इसकी बेडिया हुआ अब यह बता बेटे अकेला भागूं यह सारी जेल को लेकर भागूं कसम उपर वाले की अगर यह सारी जेल भी तुझे कहे कि तुभाग शम्बू भाग तो फिर भी नहीं भाग सके गया मा कहलाल यह तू नहीं तेरी वर्दी बोल रही है बेटे यह वर्दी बोलती नहीं बोलती बंद कर देती है बंद हाई रे लल्लू नादान जेलर यह सहलाब किसी भी जेल में साथ दिनों से जादा नहीं टिकता है तो कहें बेटे तो साथ मिनट के अंदर निकल जाओं अगर ऐसा वक्त आया तो यह जेलर इस कैदी को भागने के लिए पेजदार गली और कानूनी पहरों से भरी सड़क नहीं खुला मैदान देगा खुला मैदान फिर तो जेलर और कैदी का खेल सारी जेल देखेगी बेट से बाए मिलात एक ज़्या जल्दी करो ज़्दी कर जल्दी जल्दी कर जल्दी ये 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 अपयाने दो जो एक्तों कि दो कर दो आखिसे हैं याğ लाँ लाँ याँ याँ आखिसे हैं याँ याँ कहता था सारी जिन्दगी जेल में रखेगा साथ घंटे भी नहीं रोक सका मा के लाग रोक तो मैं तुझे जेल में ही सकता था लेकिन तुझे वादा किया था कि भागने के लिए तुझे खुला मैदान दूगा नजर उठा कर देख शम्बु जहां तक जमीन आस्मान से मिलती है वहां तक यह मैदान खुला है भाग जितना भाग सकता तो भाग इतने बड़े खुले मैदान में मरने के लिए अकेला ही आया है मा के लाज शिकारी शिकार पर अकेला ही निकलता है शम्बु और तूने कभी का शिकार नहीं किया है मा के लाग कियूं वघावत के बादशाह अपने जर्मॉ जर्रक आखरी हत्थ़ सबक्ति अखरस कि अपकूँ आखरी का एज SARAH है कि यह तो शम्बू के पहले पहले दिन चाप nhất पहली पहली जर्रक का पहलाक पहला वार कि शम्भू तेरी जबान में नहीं शरीर में भी बहुत जान है आज तुझे वह सबख सिखाऊंगा कि तेरा दिलो दिमाग ही नहीं बलके बेबाख अंदाज और गुस्ताख जबान भी बदल जाएगी अब जो शम्भू तिर कवी जेल से भागने की कोशिश करेगा अब हो मा कहला शेर से पूछ रहा है कि पंजा मारेगा के नहीं अब हो सॉलिकों कि अगये अगलाल जेलर बार्बार क्यों आ रहा है एक बार क्यों नहीं के कि 상ismus के निए इन चाहें आपकर जना इखाए ड़ी मौध हो शेयर आणि जानत आइए मौर्ट कि है लेकिन मेरी नहीं चानता है किसकी तो कि इतना मारो साले को कि इसकी आवाज इन्हें सांसे भी बंदो जाए आज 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 अज़ा है आज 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 आज़ा कर दुश्मन वह एक जखम दे जाता है और दूसरा मरहम ले आता है वो कानूनी फर्द था शंबू ये इनसानी फर्द है मुझे कोई जरूरत नहीं है किसे इनसानी हमदर्दी की चला जाए वना तेरे कटोरे की तरह तुझे भी तोड़कर रख दूँगा जेनर शंबू जब तक तु अपनी ये जिद नहीं छोड़ेगा कानून तुझे ऐसे ही जखम देता रहेगा और मैं ऐसे ही तुझे मरम लग सकता है याद रखना जेलर शंबू जब भी जेल से भागेगा जेल की दीवारे भी अपने साथ ले जाएगा लगता है शंबू का इस बार जेल से निकलना नामूम्किन है जब से शंबू जेल से फरार होतुए पकड़ा गया सक्तिया अतनी बढ़ गई है कि कोई से मिल भी नहीं सकता परेशान तो मैं भी उरीना लेकिन तुम्हें घबराने की जरूरत नहीं लगता है तोते को मिर्च मिर्ची खिलाने पड़ेगी जैसे ही तोता मिर्ची खाएगा छोकरा जेलर शंबू को खुद बखुद छोड़ देगा कि इजे बेटी मैंने तेरी शादी करने का फैसला कर लिया है क्या जिंदगी भर आनूंद और मुझ्रिमों के बारे में ही सोचता रहेगा अपने मा के बारे में नहीं सोचेगा मा, आज मेरा मोठ ठीक नहीं है, मुझे जल्दी से खाना दे दे मुझे जाना है मैं जब भी तेरी शादी की बात करती हूं, तुघर से निकल जाने की बात करता है मा, मुझे भूख लगिया है अच्छा बाबा, तुबैच, मैं खाना लेकर आती हूं मा, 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 ये कौन है, इसी की तो मैं बात कर रही थी मेरे गाउं की रहने वाली है, बड़ी भोली भाली है बेचारी घर का सारा काम जानती है, मुझे तो बहुत पसंद है, आगे तेरी मर्दी मैं तो कहती हूं, इससे अच्छी लड़की कहीं और नहीं मिलेगी वा, कमाला मा, तुझे कोई भी भोली भाली लड़की मिल जाए, तो क्या तो उसे भाव बना लिगे अरे तेरा बेटा जेलर है, उसका भी कोई स्टैंडर है, भाव आईगी इस गर में लेकिन पड़ी लिखी, समझदार और थोड़ी बोथ अकलमन, जो तुझे भी समझ सके और थोड़ा बोथ मुझे भी समझ सके अरे रहिए गाओं की लड़कीया, इन्हें गाय, बक्री और भैस के आगे कुछ समझ भी नहीं आपा, अब तुई बता मा, क्यों तु और मैं इ यह तो अंग्रेशी भी मूलती है, यह असल गाहों की है कि इसमें भी मिलावट है, असलियत क्या है, मा इंये कोम है, असलियत तो सावनी है बेटे, आवाजी नहीं, शक्र भी वही है मा, यह तु वही है blah, यह तु वही है हाँ हाँ बेटे पक्की वही है अरे फिर देर किस बात की जल्दी से आशिर्वादे चल नीचे एप पंपी ले हाँनि बेट्पार आशिर्वा एाँना नीचे निक्ताइब पयक हाँ जाँनों बाटी छrawla क्ताइब एपार्वा ऴ경ी फिर एंपार्वा एंपार्ण में, क्र परित IST. कि 144 आके लाल नंबरों में का रखाया बहुत हमने सिर्फ कपड़े बदले हैं तू क्या तो जिलर साले कपड़े बदल लो कपड़े बदलने से ना ही किसी मुझरिम के जर्म कम होते हैं और ना ही सजा अब तू यहां आई गया है तो थोड़ा काम भी कर ले हैं बहुत फोड़क रिया है मा के लाल ज्यादा जोश है हां कर दो यहां जोचाए जोबा कर दो जोश हैं बदलने से प्रभाई को प्रभा में अबदा हैं प्रभा में इंच खा जोग जोचाए लोगा है जोब खा जोबाँ बास्ट आजजेद दोगोदानि भी आचारे वाहा हूद पार्ण के आचारे तो यहां भी आ गया मैंने तुझे कहा था ना शम्भू कि अगर यह सारी जेल तुझे कहे कि भाग तुझे भी नहीं भाग सकेगा कि ले चलो ऐसे शम्भू खाना खाले अब भूतनी के पहले तो कुत्तों के हस्पताल में काम करता था क्या शम्भू के मुहले के कुट्त भी नहीं खाएंगे फुट रहे तुम्हारा सुस्राल नहीं जहां पर तुम्हें पक्वान खिलाए जाएंगे चलो खाना खाले कि मां के लाज अपनी ताकत क्यों जया कर रहा है मैंने फैसला कर लिया है इस सजा का खाना नहीं खाऊँगा मा जल्दी से दो आद्मियों का खाना देता है क्यों फिर कोई कैदी रुड़किया क्या हम एक ऐसा कैदी जो अगर मेरी जिंदगी में नहीं आता तो तेरी कानून का वो कैदी मेरा मसीह है तेरा मसीह मा याद है पिताजी से दुश्मनी रखने वाले मुझरुमों ने एक बार मुझे पर हमला किया था तब इसी कैदी ने मुझे बचाया था मा दो दिन से उसने अनाज का एक दाना नहीं खाया और तुने तुने उसे दो रोस तक भुका रहने दिया क्या करूं इस बात का तुम्झे आज पता चला बेटी आज उसे भुका मत सुने दिना कहना ये खाना एक मा नहीं भीजाए जो इसके एहसान की कर्जदार है वारे दुश्मन वा छोड़े जेल से निकल कर कहीं मैं तेरा गला न दबा दूँ इसलिए अपना नमक खिलाने आया है मा के लाल जिस तरह कोई बच्चा अपने मा के दूद का कर्स कभी नहीं चुका सकता ये जेलर भी तेरे एसानों का कर्स कभी नहीं चुका सके और नाई इसकी अब खुद की दाल नहीं गली जाले तो मा के जबात लिया चल चल इन बातों को छोड़ मैं जानता हूं तो दो दिन से भूगा है खाना खाले खाने को तुम्हें तुझे भी खा लूं मा के लाल लेकिन इस वक्त तुझे यहां खाने का मौका नहीं है और इस खाने की भूख नहीं चल अड़ारे वर ना तुझ क्या समज़्त है तुझे हमदर्दी तेरे दर के वज़े से करता हूं नए शम्बू नए और अज में तुझे अपने हमदर्दी का कारन बताता हूं जुसने ही कि मेरी जान बचाई नहीं जो उनके दलदल में शाहिद तो सब कुछ भूल गया है लेकिन मुझे अची तरह याद है मैं समझता था कि शाहिद अब भी तेरे अंदर की इंसानियत मरी नहीं होगी लेकिन इंसान तो क्या तू तो जानवरों से बेगाय खुजरा इस रोटी के नेवाले को आज तुने ठोकर नहीं मारी है एक मा के ममता और प्यार को धका दिया तुने तू किसमत वाला है मा के लाद जो तेरी मा तेरे पास है अगर शम्भू की मा को जालिम जमाने ने नहीं चीना होता तो शम्भू कभी जुर्म की दलदल में नहीं गिर्था मगर तूने कभी ये सोचा है जिलर कि तू कानून का वफादार क्यों है मैं कानून का मुजर्ब क्यूं हूं कभी मा उने मुजर्म पड़ा किए है नहीं जिलर नहीं मा के लाल जा मेरी फाइल तु घौर से पढ़ तो तुझे पता चलेगा कि शम्भू भी कभी सच्छा और इमान का दूसरा नाम हुआ करना था मुझे तुमसे हमदर्दी है शम्भू लेकिन जिन लोगों ने तुम पर जुम किया हैं उनसे तु तुमने बदला ले लिया है फिर यह सारी दुनिया से इंतकाम क्यों मेरा गुजरा हुआ कल भूल जा जिलर सिर्फ इतना याद रख कि आज यहां मेरा साथवा दिन है जोर्म के जिस कारखाने में मैं काम करता हूं वो लोग मुझे छुडाने के लिए जेल की चार दिवारी तो क्या तेरे घर की चार माँ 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 अफो मा तेरे माँ थे के डेख जुरी में कई कई सवाल छुपे हुए है जेलर और हमारा जवाब वो कैदी जिसका तू पहरेदार है जन्व कशक्व उस्थे तो अमर कहणे की सजा है तुमहारी मा को फी भी हो सकती है अम्वरे इस केजी पर आजादी की महार लगा जेलर हमारे पंजे भी बहुत खतरनाक है कि गोली या एक चलेगी लाशे दो गिरेगी यहां तुम्हारी वहां तुम्हारे मां की इसलिए जेलर हमारा वो कैदी दे देना और अपनी मां ले जाना रात को दो बजे तक अगर हमारा कैदी हम तक वापस नहीं आया वक्त की सुईयां तो चलती रहेंगी लेकिन तुमारी मा की सासे बंद हो जाएंगी अब पता चला जिलर कि जब माओ के जिन्दगी में मौत का तुफान नजर आते हैं तो इस तरह बेटे कानून के भागी और मुझ्रिम बन जाते हैं मा के लाल एक दिन तुने मुझे खुला मैदान दिया था भागने के लिए और आज एक मैदान मैं तुझे देता हूं जरा भाग के तो दिखा देते हाग जम्भू मा के लाल मैंने तुससे पहले ही कहा था कि जिस तरह से बं में आग लगते ही साथ सकंड के अंदर बारू फटके बाहर निकल जाता है उसी तरह से शम्भू साथ दिनों के अंदर जेल की चार दिवारी से बाहर निकल जाएगा और आज साथमा दिन है बेटे ना ये शम्भू तेरी ये साथ दिनों के हिसाब की किताब बदल डाले गए जिला तेरी ये जिप तेरी मा की जिन्दगी को मौत में बदल डाले की चेल जेल तो आज ही तूटेगी और वो भी तेरी मरजी से लेखे कि साड़े बारब बच चुके हैं और यहां से एक घंटे का रास्ता और है कि फैसला तुझे ही करना होगा माँ चाहिए या मुझरिम मा के लाल ठीक दो बचे कानूं की हिफाज़त मैं करूंगा और मा की हिफाज़त करेगा और अगर मेरी मा मर भी जाए तो मैं अकेला रहूंगा लेकिन अगर तुझे चुड़ दिया तो ना जाने कितने माओं की बेटे रूएंगे कि वाट आसर शंबू जैसे मुझरिम के साथ्यों की जुर्रत और जुर्म की आखरी हद मेरी माँ थी जो इस वक्त उनके कब्से में हैं और तुम अपनी मां को बचाने के लिए शंबू को जेल से छुड़ाना चाहते हो नहीं सर कहीं मैं अपनी मां को बचाने के लालश में मैं अपने फर्ज और कानून से गड़दार ही ना कर जाओं इसलिए शंबू की जेल की चाबियां यह रही इतनी बड़ी खुर्बानी विजय जब तुमने कानून को जिन्दा रफने के लिए इतना बड़ा खदम उठाया है तो कानून भी पीछे नहीं आटे तो जालम कैदी ही बता सकता सर आव मेरे साथ कोई फाइदा ने सर देड़ बच्चुके नो बजए मेरी मां को गोली मारतेंगे नहीं विजय नहीं तुमारी मां पर चलने वाली गोली को रोखने के लिए अपनी वर्दी और जमीर को बेचने का सव्दा शंभू के साथ ये जेलर करेगा इस घड़ी के साथ ही तेरे लाल को दी गए मोलत की घड़ी खतम हो गई और तेरी जिन्दगी की घड़ी भी तोनी इतनी गोलिया बर्साओ इस गुड़िया पर कि इसके बेटे को अपनी मा की लाश की जगे खून में भीगी हुई हमारी गोलियों की चादर मिले चंभू ओ चंभू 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 तु आ गया मतलब शेर ने शिकार छोड़ दिया मा की जिन्दगी कानून से महेंगी लगी ठाकी वर्दी मा के सफ़ग कफन से घबरा गई नहीं डाबर उस मा के लाले तो मुझे छोड़ा नहीं मैं खुद ही जेल तोड़के भागाया हूँ नहीं यह मेरी बेज़दी है मेरे द्रशक का मदाख है यह चंभू चंभू मेरे मस्तक में आग लग गई है आग लग गई यह तू बता तू बता कि उस छोक्रे को अपने मा के मरने का यकिन नहीं था या मेरी धर्शक के वज़ क्या मौत की भी परवा मत करना गुली मार दो इसको अबर्दार क्यों एक लाचार और पर गोलिया चलवा कर अपनी मर्दानगी पर नामर्दानगी का दाग लगाता है एक तू शंबू आ यही कि अब यह सिर्फ उस मा के लाल की मा नहीं बलकि मेरी भी मा है ओ अपनी हर ठोक अंधर से कानून को मू के बल गिराने वाला मेरा शमभू खुद मू के बल कैसे मैं क्या इस माक के बैटे के साथ शायतान और दो दिन गुजारले तो वह भी मू के बल किसा बन जाए उस बैटे को देव इशिक चाह इसी मा कीए कह कि कोई गौरों की बात नहीं मगर खुद को मार कर किसी और के जीना ही जीना है चंबो तुम और हम तुम और हम कच्रे के ढ़ेर से उतने वाली वह बदवु है जिसको जमाने की ना कभी सह नहीं सकती है और कच्रा चाहे कितना भी साफ हो जाए उससे बद्बूही उठती है कानून को पीड दिखा कर हम से कंदा मिलाओ वरना तुम्हें कंदा देने वाला कोई नहीं होगा यह मत भूल डाबर कि तेरी दैशत और ताकत शंबू की हिम्मत की मौताज है अगर पानी न रहा तो समुंदर कैसे रहेगा और जब समुंदर नहीं रहेगा तो उसमें तूफान कहां से आएगा शंबू भूल गया वो दिना जब कानून पिस्तुल का निशाना लगाए तुझे ढून रहा था त जम्मो याद रख यही कानून तो एक बार फिर तोड़ेगा यह जेल दुबारा तूटेगी आज तो अपनी मूह गोली मा की लाश को लेकर जाएगा और एक दिन अपनी सगी बेहन की लाश लेने आएगा अरून वा तूचल नगे हैं अ… झाल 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 ताबर अपने इन कुत्तों से कह दे वरना कुत्ते की मात मारा जाएगा हाँ हाँ शंबू जो आज यहां से अपनी मा को हर हालत में हर कीमत पे लेके जाएगा बहले ही उसे गोलियों की बोचार से गुजरना पड़े या लाशों के धेर पे होके चलना पड़े मैं मानता हूं तुमने कानून के लिए जजबात की खुर्वानी दी है मगर मां पेटा तुझे दुबारा मां कहने का हक मेरे आज इस बेटे ने दिया है शंबू मेरे दोस्त मेरे भाई कि जितनी तकलीफ मुझे इस जिल में तेरी वज़ा से नहीं उठाने पड़ी उससे कई गुना ज्यादा तकलीफ मेरी वज़ा से तेरी मां को उन जालिमों के तू तो वो मां इंसाने जिसको जलन देकर आज भगवान को भी अभी मानोगा ओ मां ये दो बोल बोल कर तुने शंबू को दोनों जहान का बादशा बना दिया जेलर ये पैदी और सिपाही के खेल का मैदान तू जीत गया तू जीत गया मेरे यार तू जीत गया एक आखरी खौईश है वो भी पूरी कर देगा दोस्त जान दे तूगा जान नहीं सिर्फ जुबान थे आज के बाद मुझे मुझ्रिम करके कभी नहीं बुलाएगा विजय ये क्या पागलपन है तुमारा तुम उन खैदियों के साथ 15 अगस्त का जशन मनाना चाहते हो उन्हें मैदान में खुला चोड़ दोगे सारी जिम्मेदारी मेरी है सर मैं इस बात की इजाज़त हर्गीज नहीं दूगा इब जरुर एप एस लुट एजयों का में असर Thank you इस पैद से मिली रहाई उनको विदाई दे तो अचानक अपनी आख भर आई प्रह आई प्रहर विदा में आई आई विद आई या दाई बूले वो कानी तिर यादाए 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 बूले वो कानी तिर यादाए बूले वो कानी तिर यादाए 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 बूले वो कानी तिर यादाए मापी को उसे जनम लिया तो एक सचे इनसान ते हम वो दिन भी क्या दिन ते यादो जब अच्छे इनसान थे हम चोटा सा एक घर था अपना आंकों में था क्या क्या सपना मेहनत की रोटी खाते थे फिर सुख चैन से सो जाते एक दिन वग में क्यरवत बदी एक बद में ये दुनिया थी जुर्म से तम से चूल हुए हम कुछ ऐसे मजबू हुए हम जुर्म कीन राहों पर आये आये तो फिर लोट न पाये किसमत ने दिन दिखनाए मुझरिब बनकर जेल में आये याद आई, याद आई बूली मुझानी फिर याद आई कलकी दिन दिखनाए फिर याद आई बूली मुझानी फिर याद आई मुझानी फिर याद आई जुर्म था अपना अपने कारत अपने तब बदनाम हुए साथ हमारे उन सब के भी सब सबने नी नाम हुए क्या तब ने का दुनिया थी मम्ता की मूरविक मा थी जान तक्यारे थी एक बैना उसके लिए था दिन्दा रहना बहना चाथा प्यार जाना दोली को करना था लगाना ज्वार मगर बारा ना आई वो बहना रह गई अनव्यार ओ जाने वो किस हाल में होगी जली चिता है अपने तबनों के उसके बिना मर मर जिता हूं उनके आशू अब पिता हूं यादाए यादाए बूली वो कानी तिर यादाए जल के जिन्दाए तिर यादाए उली वो दाए तिर यादाए यादाए जली वो कानी तिर यादाए यादाए हुईगी औहँए टोग हुईग गजपा! टीजगा टॉर के착 टीजग गरोग ब्लाइटां! ना intéressना! धुझआ बहँआों धिरान 635 को टीजग! को लमाब separately हुँ गई के विश्वास की जाच देख लिया मुझ्रिमों के दिल और दिमाग पर विश्वास की बेड़िया बांदे का अंजाम तूड़ गया ना विश्वास का ताला अगर यह आज आपके विश्वास को अंधेरे में डुबा कर चला गया होता तो कल दिन के उजाले में ना हम आपको शकल दिखाने लायक होते और ना आप कानून को इसलिए माफ करना आपसे बगार पूशे चला गया शंबू तुमने मुझे बहुत बड़ी हार से बचा लिया वरना आज मैं अपने आप से हार चाता हूँ शंबू हार तो तेरी उस दिन होगी जब तुमुझे केले में मिलेगा जेलर याद रखना जेल की चक्की की तरह तुम दोनों को पीस का रख दूँगा लेजाए मामा कैसे होंगा भै अपनी गुडिया पहन के लगन में कैसे होंगा मामा मगर बेटे तुम्हारे बगार तो गुड़ी लगन मंडप में बैठेगी नहीं और तुम्हारे नाने की वज़ा पूछेगी तो क्या बताऊंगा उसे मामा अपनी बेहन का कन्यादान इस बतकस्मत भाई के कस्मत में नहीं है इस जनम में इस शंभू के नसीब में नहीं है मामा इस शंभू के नसीब में नहीं है शंभू तुम अपने नसीब को कोसो या अपनी किस्मत को मगर गुद्डी की शादी में तो तुम्हें हर किमत फराना पड़ेगा वरना बारात लौट जाएगी मेरे बेटे बारात लौट जाएगी वरना बारात लौट जाएगी वरना बारात लौट जाएगी जाएगी अजल के हैँ शंभू आज मैं तुम्हारे लिए बहुत बड़ी खुशकाबरी लाया हूं तुम्हारे अच्छे चालचलन की वज़े से बहुत जल तुम्हें से रहा होने वाले हूं मैं जानता हूँ तुम मेरे लिए कुछ भी कर सकते हूँ इसी उम्मीद के साथ मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ दोस्त मैं, मैं सारी जिन्दगी जेल में रहूँगा मुझे रहाई नहीं चाहिए उसके बदले हैं मुझे एक दिन सिर्फ एक दिन के चुट्टी देदो बात क्या है शम्मु तुम इतने परिशान क्यों लग रहे हो और किस बात की चुट्टी चाहिए तुम्हें तुम्हें याद होगा दोस्त मैंने तुमसे कहा था कि इस दुनिया में मेरी एक मासूम बहन है शम्मु सिर्फ उसे के लिए जंदा है कर उसकी शाद यह विजय है अरे यह तो बड़ी खुशी की बात है तुम्हारी बेहन तो मेरी भी बेहन होई शम्मु तुम्हें कवराने की कोई जरूरत नहीं उसकी शादी में में को एक असर बागी नहीं चुड़ूँगा मैं जानता हूँ दोस्त तुम शायद मुझसे भी जादा एक भाई का फर्ज निभा सकोगे लेकिन वो तुम्हें पहचानती नहीं और मेरी बेहन तब तक डोली में नहीं बैठेगी जब तक उसका ये भाई उसका सामने नहीं होगा मेरे तुमसे इलतजा है दोस्त एक दिन के लिए सिर्फ एक दिन के लिए मुझे चुट्टी ले दू नहीं शंबूर नहीं मैं मजबूर हूँ ये मेरे बस की बात नहीं ठीक है मा केलाल उस दिन तेरी मजबूरियां कहां थी जब तरी मा की जिंदगी दाओं पे लगी हुई थी और आज मेरी बेहन के जिंदगी की खुश्चों का सवाल है याद रख मैं तरी जेल से भाग चुका था अगर तरी दोस्ती का भरम और मा का खयाल नहीं होता तो तेरा या कानून मुह देखता रह जाता देख विजये मा के लाद मुझे एक दिन की सिर्फ एक दिन की छुट्टी देदे मैं यकीन दिलाता हूँ कुट्डी को डोली में बिठाने के बाद फॉरन तरे पास लॉट हूँगा इस जेल में वापस लॉटाओंगा ठीक है आज तुम्हारी दोस्ती ने मुझे अपने फर्स के साथ कद्दारी करने पर मजपूर कर दिया लेकिन याद रखना शम्बू मैं अपने करियर को दाव पर लगाकर तुम्हें यहां से बाहर निकालूँगा लेकिन सिर्फ 24 गंटे के लिए मैं तुम्हारे यह अहसान जिंदगी भर नहीं भूलूँगा दोस्त शम्बू तेरी दोस्ती को रुस्वा नहीं होने देगा यकीन रख आप माँ मर गया सहाब जेलर सहाब मर रहा क्या हुआ क्या हुआ जेलर सहाब बहुत दर्द हो रहा हुआ मैं मर जाओंगो जेलर सहाब मुझे जल्दी अजबताल ले चलिए जेलर सहाब इसे आस्पिटल ले जाओ यह क्या है शम्बू हालात की इतनी मजबूरिया है कि हम दोनों एक साथ नहीं जा सकते हैं कि बहन की शादी हो और भाई उसे कुछ ना दे नहीं मा कलाल नहीं बहन के लिए बस तुम्हारे दुआए ही काफी है फिर में तुम्हें यहां से नहीं जाने दूँगा अगर तुम यहां से जाना चाहते हो तो मेरी बहन के लिए यह रख लो प्लीज इस वक्त रात के बारा बच चुक्या है और तुम जानते हो कि मैं इस जूंग को 24 घंडे से जादा नहीं चुपा सकता नहीं मा कलाल घड़ी में बारा बजने से पहले शम्भू अपनी जगह पे होगा मा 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 यह सब क्या हुआ मा अगवाल में चल्दी बताओ कुट्डी कहा रहे सब कुछ लुट गया बेटा हम किसी को मूँ दिखाने के काबिल नहीं रहे शम्भू यह जेल एक बार फिर तूटेगी आज तो अपनी मू भूली मा की लाश को लेकर जाएगा और एक दिन अपनी सगी बहन की लाश को लेने आएगा दाबर साथियो दुनिया का कमीने से कमीना भाई अपनी बहन को छुड़वाने जरूर आएगा यह तो शम्भू है हमारा शम्भू हमारी दुनिया का वो बैशी चीता चिडिया घर का पालतु चीता बनने चला था साला हमारी दाशत का मजाख है यह हम इन नगाडों की आवाज में उसे माउत की आवाज सुनवाएंगे बजाओ का बनाव सुन्वाज में ऱुड़ आपको गाबर आगया आगया चिडिया घर का पालतू चीता चिडिया घर का पिल्डरा तोड़कर हमारे पालतू चीता पिंज्रे में आ गया अपनी बहन के लिए तो भाई कपरे फार का आ जाते हैं मैं तो फिर में जंदा हूँ डाबर बोल मेरी बहन का है घायल पंची की तरफ फड़ा रही है हमारी कैद में देखना चाहता है अपनी बहन को तोनी दुनिया का बड़े से बड़ा शूर्वीर पहलवान बलवान मा और बहन की आशूओं में डूपकर कमजोर हो जाता है शंभू और अपनी इस बहन की आखों में देख कैसी गंगा जमुना बहरी है तेरा कलेजा तो अंदर से गाठे की तरह तूटकर तुक्रे तुक्रे हो गया होगा हरामजादे कमीने चमबू मैंने तुझे आज तक दुनिया का हर डाव पर सिखाया शिखाया क्या नहीं मतलब तु मेरा चेला बन गया और मैं तेरा गुरू बन गया है लेकिन तुने तुक्री टीका लगाना चाहता हूं तेरे मस्तक पर तीन करोड की चोरी करनी होगी तुझे वो रुपिया लूट कर लेया और अपने बेहन को ले जा मेरा तेरा इसाब खतम नाई मैं ऐसा हर्गिज नहीं करना तेरे को करना पड़ेगा नाई मैं फिस तो गंद नाले में न फिस धरा में नहींवर तो तेरी बेहन का खून बह जाएगा परामजादे क्योंकि मेरा कलर ब्लैक है कलेज्या ब्लैक है और उसके अंदर तोने वा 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 हमारे जिस शम्भू को जेलर ने मार डाला था वो शम्भू अब जिन्दा हो गया है वह चोड़ दो चोड़ दो शम्भू उदर देख यह जहरी लिनागीन तेरे साथ रहेगी यहीं तुझे डखाईती का पूरा प्लैन समझाएगी रास्ता यह बताएगी चलेगा तू क्या बात है विजये मेरे इन हाथों को हथकड़ी पहना दीचे सर यह अच्छा मजाख है मजाख नहीं मेरे किये होई जुन की सजा है जुर्म और तुम विजये एक बार सूरज पूरब की बजाए पस्चिम से निकलने की गलती कर सकता है मगर तुम कभी जुर्म नहीं कर सक यह हाथ हदकड़ीों के लिए नहीं चुमने के लिए बने ले नहीं जिल्यों साप जिस कानूनके खातर मैं अपने माखिय जिंदगी के परवाह नहीं की उस कानून को एक मूँ बोली बहन के खातर मैं है थोड़ आ शम्भू को उसकी बहन की शादी में जाने के लिए एक दिन की छुटी देने का जुरुम कर बैठा और आज दो दिन हो गए शम्भू वापस नहीं आया अब ये हाथ कानून के नहीं हतकड़ी के बोच के लाइक रह गए मुझे गिरिफतार कर लो चिलर सब विजए तुमने विश्वास और जज़वात में आकर जो किया बहुत बुरा किया क्योंकि कानूने कैसा हत्यार है जो सव अच्छाईयों को भूल जाता है मगर एक गलती हो जाए तो गरदन काट देता है मैं हर सजा बुखत निकले तयार हूँ नहीं विजए नहीं इंसानियत का धरम निभाने वाले को ये जेलर सजा की बट्टी में कैसे जोंक सकता है मैं शम्बू के जेल से भाग जाने की खबर को ज्यादा से ज्यादा तीन दिन तक चुपा कर रख सकता हूँ इन तीन दिनों के अंदर अंदर तुम अपने मुझरिम को ढून कर यहां पर ले आओ इस तरह तुमारे इज़त भी रह जाएगी और खानून की आन भी आज है चौदा तारीख मुझरिम काफी दूर निकल चुका होगा और तुम्हारे पास बचें सिर्फ दो दिन कर दुम्हारे पास लीजयर्द मुझरिम काफी दुम्हार ह टारлять वरो दुम्हारा ़यू शबाँ शबाँ क्या राखे, शबाँ शबाँ क्या बाखे शबाँ क्या राखे, शबाँ शबाँ क्या बाखे, दिल खोने दो, फिर हो जो दिल कोई चोड दिशा, किसी की नींद लिखी, किसी का चैनल उता आया नाया मजा दिल खोने दो, फिर हो जो हेँन पो परम कर दो कर दो कर दो शंकर शंकर च़ऌपल offerings fall च़ोड़ कोई दिल में मेली बाद आ करा ऐय चोड जिसमें लुछे प्याहँत आ गई चेल मेरा लुठा मेरी देल होत दिली फिर भी दिलको उसमें एक बाद आ गया यह जाने वो लुद जाय जो दिल में कोई चोर भुषा किसी की नींद लुपी किसी का चैनल लुपा आया का माई मजा दिल होने दो फिर हो जो शबाशबा क्या राखे क्या बाखे क्या राखे क्या बाखे कर दो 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 किसी की नीम दिल भी किसी का चैनल प्रा क्या आया मता दिल खोने दो फिर हो जो हो क्या राते क्या राते क्या राते क्या राते दिल खोने दो फिर हो जो हो दिल में कोई छोर गुसा किसी की नीम दिल भी किसी का चैनल प्रा क्या राते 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 मेरे विश्वास के सीने में खंजर घोपने वाले गद्दार आज मेरे सामने मताना मैं अपनी इज़त के कादिल तक पहुचने के लिए हर दीवार गिरा दूंगा कानून की ये दीवार कभी ने गिर सकते शंबो तेरी भेहन के खातिर मैंने कुछ देर के लिए इसमें दरार लाली थे मगर अब तेरी आजादी की घड़ी कतम हो गाए कितना खुदगर्ज और मतलबी इनसान है तो तेरी मा को बचाने के लिए जेल तो ने की है और अपनी बेहन की इसमें बचाने के दो कदम आगे चलूं तो जुर्म है देख मा के लाल देख तेरे दिये हुए नोट अब भी मेरी जेब में मौजूद हैं इंसानित का बदला ही उतार दे मा के लाइग तेरी मा को बचाने के लिए मैंने जेल तोड़ी थी मेरी बेहन की इसम्ठों के लिए कानून नहीं तोड सकता आखिर वो तेरी भी तो मूबॉली बेहन लगती है शंबू मेरी नजरों में कर दिया डाबर मेरी बहन मेरे हवा ने कर दे शंबू लगता है उस जेलर ने तेरी खोपड़ी पे कानुन की किताब घजगीश कर तेरी आकल तेरी यदाज सब का सत्यानास कर दिया है तु ये भी भूल गया, कि हम लोग जो बोलते हैं वो करते नहीं, और जो करते हैं वो कभी बोलते नहीं रुक जाओ शम्बू, मेरे पास तुमारे गिरिफतारी का वारंट है यू आर अंडर अरेस्ट आओ जिलर, आओ, आओ, आओ देखो जिलर, इसने मेरी बहुत हो गया, अपनी बहुत के नाम से मेरे दिल और जज़्वात से बहुत खेला तुने शम्बू, मैंने तु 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 घीरा समझा था, लेकिन तु तो कच्रे का ढेर निकला आओ, जेलर बिलकुल कच्रा है कच्रा, मैंने बोला तो इसको, कच्रे को कितना भी साफ करो उसमें से बद्भूई आएगी, अब ले जाओ इसको, हमारे किसी काम का नहीं रहा, जाजा अगर मेरी बहन बहुत करो दुश्मन से मुकाबला तुझे भी करना है, और मजे भी, उठा ले हात्यार, और हो जाए फैसला तुश्मन से खीस साफ। मैं गिया बहुत करो इसको, हैंगर। मैं जनाए वीच्ट है जाएमला, झाल Deshalb जएमला, जलते आए घर कलो बस्तुरिए युल झाल झाल भाईया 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 परदार किसी ने हिलने की कोशिश की मैं इसका भेजा अड़ा दूगा वाईया अरे वाईया वाईया क्या टाइम पे एंट्री मारा साला दोनों हिरो मार खागे जाबर सब मुझे हिसाब चुकाना उस कैदी से और आपको इस जेलर से क्यूना पाटी बांट ले अरे वाईया पंटास्टिक आइडिया तुने तो मेरे खोपड़ी का धक्कनी ए जोकरी गोली इदर ने उदर मार उदर यह अपनी पार्टी का आदमी है मगर आप मैं तेरी पार्टी में नहीं हूँ ताला तू भी पहेंद्रा मार रही है क्या पैत्रा नहीं आज मैं तुझे भी मार डालूंगी मतलब तू भी नमक हराम निकली ताला लगता है मेरे नमक में कुछ गड़बड है सब नमक हराम निकली तक तां, तक तां बाद में तक तां तरीकौ! अलाइचा बार! कर भप न लो ढखना क कर दो फक लघकना कर दो हो अ खना कर दो है कर दो खक्यर नजर दय झा फ ल। कर फ़ दो le गजने ह ख़्या ख औा ह में सिंग हुवचर खुचर ए लब में आथ रोक लीजे सर और इनी हातों से जेल के दर्वाजे पर ये लिख दीजे कि कानून का मुझरिम दुनिया के किसी भी कोने में जाके छुप जाए कानून उसे धून निकालता है और ये तभी हो सकता है जब खानून का हर महाफिज तुम्हारे जैसा हो मा के लाल समझे मा के लाल और ये तुम्हारे जाए के लाल और ये तुम्हारे जाए के लाल ये तुम्हारे जारे जाए के लाल